जय मसीह की। प्रभु के नाम के धन्य हो कि प्रभु ने हम लोग को और एक मौका दिया कि सेवक मिनिस्ट्रीज़ के ये नया वीडियो जो हम लोग बनाने के लिए। इस वीडियो में जो हम लोग एक सीरीज़ कर रहे हैं, जो Corona वायरस के टाइम में हम लोग परमेश्वर के नाम से हम लोग प्रार्थना कर रहे हैं। तो ये टाइम में हम लोग कुछ कुछ जैसे हम लोग प्रार्थना कर रहे थे, हम देखे पहले परमेश्वर का जो नाम था वो उत्पत्ति के किताब में हम लोग देखे जो था एलरॉय, यानी परमेश्वर जो सर्वदर्शी है। फिर उत्पत्ति के सत्रह अध्याय में हम लोग देखे कि वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है जिसका नाम है एल शडाई। और फिर हम लोग उत्पत्ति के बाईस में देखे कि यहोवा यिरे, जो Jehovah Jireh, यानी जो सब कुछ वो हम लोग एक उपाय करता है, वैसा परमेश्वर है। और आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो चौथा नाम जो परमेश्वर का नाम जो यहाँ पे लिखा है वो निर्गमन की पत्री उसका सत्रहवीं अध्याय में हम पाते हैं। और जब हम लोग देखते हैं कि निर्गमन का पत्री इस सत्रह अध्याय में जब हम आते हैं, इसके पहले जो हो चुका है इस निर्गमन के पत्री में हम देखते कि परमेश्वर ने मिस्र देश में कितने सारे चमत्कार कार, कार, काम किए। फिर लाल सागर को पार करके अपने लोगों को मिस्र देश से, जहाँ पे वो लोग दासत्व में थे, और फिर कनान देश में ले आए, और वो जहाँ पे उनको फ्रीडम मिला, उन लोगों को जो मुक्ति मिली वो दास गृह से। और फिर यह जो कनान देश में आने के समय में हम लोग इसके कुछ के दो चैप्टर पहले हम लोग देखते हैं, चैप्टर सिक्सटीन में हम लोग देख पाते हैं कि परमेश्वर ने कैसे पंद्रहवीं अध्याय में जब ऐसे लाल सागर पार करने के बाद जब लोग इतने परमेश्वर के गुणगान गा रहे थे, और फिर वहाँ पे आते आते उसके बस कुछ दिन बाद, कुछ ही समय बाद वो लोग एक जगह में आए जहाँ पे पानी नहीं था। परमेश्वर ने वहाँ पे चमत्कार से पानी दिलाए। फिर परमेश्वर का स्वर्गीय भोजन यानी मन्ना दिए, खाने के लिए मांस दिए। और फिर हम लोग सत्रहवें अध्याय में जाते और फिर देखते हैं कि वहाँ पे ऐसा एक स्थिति आया था जहाँ पे पीने का बिल्कुल पानी नहीं था। वो लोग आते आते ऐसे एक ऐसे एक जगह में आ गए, पूरा चारों तरफ पहाड़ और कुछ पूरा पत्थर ही पत्थर और कुछ नहीं है जो जहाँ पे कहीं भी जगह नहीं है जहाँ पे पीने के लिए पानी हो, और वो लोग मरने चले के पास आ गए थे। देखा जाए तो दे, आज का जो हम लोग का समाज है कोरोना वायरस के खातिर ऐसे एक परिस्थिति आ गया है कि लोगों के दिल में ऐसे सोच है कि हम लोग क्या ना खाना नहीं मिलने से हम लोग मर जाएँगे क्या। ऐसे स्थिति आ गया है कि कहीं कहीं जगह में कुछ जैसे कि हम एक दो हमारे मित्र से बात कर रहे थे जहाँ पे गवर्नमेंट ने पाँच रुपया का चावल देने के लिए राजी हो गए, तो वही चावल जब वो लोग खरीदने के लिए जाते बीस रुपया एटलीस्ट मांगते, तो जिनके पास रोजी रोटी का अभी पैसा नहीं मिल रहा है और फिर खाना क्या खाने के लिए चावल के लिए बीस रुपया कहाँ से मिलेगा, वैसे एक परिस्थिति आ गया है। और फिर किसी किसी कोई कोई लोगों का दिल में डर आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं निर्गमन के सत्रहवीं अध्याय में हम देखते हैं कि लोग ऐसे कह रहे हैं कि हमें पीने के पानी दे, मूसा को ऐसे बोल रहे। और फिर मूसा ने उनको कहा कि तुम मुझसे क्यों वाद विवाद करते हो और यहोवा की परीक्षा क्यों करते हो। जब ये लोग मन में उन लोगों का डर था कि शायद हम लोग ना पा, पीना पानी पीने का पानी नहीं मिलने से मर जाएँगे, पीने का पानी नहीं है, खाने का भोजन तो क्या करेंगे, अगर प्यास से ही मर जाएँगे, तो वैसे एक डर के कारण वो लोग परमेश्वर का परीक्षा कर रहे थे। जब हम लोग के दिल में ये डर होता है कि क्या परमेश्वर हमारे साथ है, क्या परमेश्वर हमारा जो ज़रूरत है वो पूरे करेंगे, तो वो बाइबल के अनुसार हम परमेश्वर का परीक्षा कर रहे हैं। और आगे का दे, दे, देखा जाए मेरे प्रिय भाई और बहनों कि इस अध्याय में फिर तीनवीं पद फिर वह लोग लोगों के पानी पानी के जब वो लोग प्यास लगे थे और फिर मूसा से वो लोग क्या कहा, मूसा डर के मारे ऐसे कहे कहे चौथी पद पद में, तब मूसा ने यहोवा के दुहाई दी और कहा, इन लोग लोगों के साथ मैं क्या करूं, ये सब मुझ पर पत्थर पतवा, पतराव पथराव करने के तैयार है। यहोवा मूसा से कहा, तो परमेश्वर एक उन लोगों का उपाय कर रहे हैं। जैसे कि हम लोग आगे के वचन में हम देखे थे इसके पहले, यहोवा ईरे यानी जो एक उपाय करने वाला परमेश्वर है, और यहाँ पे ये उपाय कर रहे हैं जब उन लोगों को जो ज़रूरत है शारीरिक तरफ से, जब उन लोगों का शारीरिक तरफ से जो डर है अपने जीवन के बारे में, उनके उनके शरीर के बारे में, तो वो जो भी ज़रूरत है वो पूरा करने वाला, कुछ उपाय देने वाला वो परमेश्वर का नाम है यहोवा ईरे, जो हम पिछले बार देखे थे। और वही यहोवा ईरे यहाँ पे भी एक चमत्कार करने वाले हैं। देख लीजिए वो क्या कह रहे कि पांच पांचवें अध्याय में यहोवा ने मूसा से कहा, इस्राएलियों के वृद्ध लोगों में कुछ को अपने साथ ले ले और जिस लाठी से तूने नील नदी पर मारा था उसे अपने हाथ में लेकर लोगों के आगे बढ़ चल, और देख मैं तेरे आगे चलकर चलकर हो, हो, होरेब पहाड़ के एक चट्टान पर खड़ा रहूंगा। होरेब पहाड़ याद कीजिए मेरे प्रिय भाई और बहनों, वो परमेश्वर का पहाड़ है जहाँ जब हम लोग देखते हैं कि जहाँ पे बीस आज्ञा, दस आज्ञा दिए गए हैं, और वहाँ पे लिखा है, और तू उस चट्टान पर मारना, तब उसमें से पानी निकल आएगा जिससे ये लोग पिए। तो हे मेरे प्रिय भाई और बहनों, देख लीजिए परमेश्वर क्या कह रहे हैं। परमेश्वर एक उपाय कर रहे हैं जहाँ पे कोई पानी का कुछ तालाब कुछ नहीं है, वहां पे भी परमेश्वर चमत्कारी परमेश्वर जो बोले कि जो लाठी लेके तो नील नद पर ल, ल, मारा था वही लाठी ले जा, और वो लाठी से आ वो परमेश्वर वहां पे एक चमत्कार करने के लिए वो चालू किए। और देख लीजिए मेरे प्रिय भाई बहनों, आज भी वो परमेश्वर आपके साथ और मेरे साथ है। वो इस मूसा का परमेश्वर, वो अब्राहम का परमेश्वर, वो चमत्कारी परमेश्वर, जहाँ पे कुछ आशा नहीं है वहाँ पे आशा देने के लिए वो का, कर सकते हैं, वो आशा दे सकते हैं और वो ज़रूर हम लोगों को सहायता करेंगे। देख लीजिए मेरे प्रिय भाई बहनें, और सात पद में ऐसा लगता है, और मूसा ने उस स्थान का नाम मस्सा और मरीबा रखा, क्योंकि वहाँ पे वे लोग बात विचार किए थे। क्या मेरे प्रिय भाई बहनों, वो स्थान जहाँ पे इस्राएलियों उन लोगों का आत्मिक तरफ से वो लोग वाद विवाद करने लगे, वो परमेश्वर का परीक्षा किए। क्या आप और हम वो परमेश्वर का परीक्षा करेंगे? क्या आप और हम वो परमेश्वर के विरा-, विरोध बात करेंगे? न, आगे, अ, पहले के अध्याय वचन में, न, तब मूसा ने इस्राएलियों के वृद्ध लोगों के, अ, के देखते ही वैसा ही किया। परमेश्वर जैसे कहा परमेश्वर वैसा ही किया। देख लीजिए वो कौन है, वो परमेश्वर कौन है। और इस बारे में देखने के लिए अगर आप देख लीजिए, अ, पहले, अ, पहला कुरिन्थियों उसका दसवीं अध्याय, पहला कुरिन्थियों उसका दसवीं अध्याय और उसके चौ-, चौथवीं पद, वहां पे ऐसा लिखा है, और, अ, सब ने एक आत्मिक जल पिया, क्योंकि वे उस आत्मिक चट्टान से पीते थे जो उनके साथ साथ चलती थी। वो आत्मिक चट्टान, प-, जे-, अम, पौल यहाँ पे पहले कुरिन्थियों के में लिख रहे कि वो आत्मिक चट्टान कौन है? वो चट्टान मसीह था। वो चट्टान जहां से पानी आया वो मसीह था। यानी देख लीजिए, जैसे वो चट्टान से पानी निकला, मसीह से, जैसे पर, अ, यीशु मसीह जब इस दुनिया में थे तो वो अगर आप देख लीजिए यूहन्ना के, अ, सुसमाचार पढ़ेंगे और उसके सातवीं अध्याय में ऐसा लिखते हैं, अ, वहाँ पे, अ, प्रभु यीशु मसीह ऐसे कहते हैं, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिए। वो आत्मिक चट्टान हमारा यीशु मसीह है। वो कह रहे हैं कि अगर तुम प्यासे हो, अगर जब हम लोग को प्यास लगता है तो हम लोग का मन किसी और तरफ जाता, जा ही नहीं सकते, क्योंकि हम लोग का डर होता है, हम लोग का हमेशा वो प्यास के बारे में हम लोग सोचते हैं। और पर-, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि अगर तुम आत्मिक तरह से प्यासी हो और तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है क्या करना है, कैसे करना है, क्यों, क्या हम लोग का होगा, तो तुम मेरे पास आओ। और वो आत्मिक चट्टान जो प्रभु यीशु मसीह है, वो कह रहे हैं कि तुम मेरे पास आओ और पियो। जो मुझ पर विश्वास करेंगे, करेगा, जैसे पवित्र शास्त्र में आया है, अ, आया है, उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियों वह निकलेगी। क्या आप नहीं चाहते हैं कि आपके जो सूखी हुए दिल में, जो दिल डर के मारे सूखी हो, हो गई है, वो दिल में जो न-, आत्मिक नदी बहे?
यानी आपके दिल में व- आगे के वचन में अगर आप देख लेंगे, उसने यह वचन पवित्र आत्मा के विषय में कहा है। यूहन्ना की पत्री सातवीं अध्याय और उसकी उनतीसवां पद, थर्टी नाइन, वर्स थर्टी नाइन में लिखा है कि वो पवित्र आत्मा है। और अगर आप पवित्र परमेश्वर से ऐसे सोच रहे कि कैसे कैसे क्या होगा और आप डर के मारे अंदर से सूखे जा रहे हैं, आपके जीवन जैसे कुछ है ही नहीं, तो आप प्रभु यीशु मसीह के पास आइए और वो आपको पवित्र आत्मा के द्वारा एक नया जीवन, एक नया ऐसे ऐसे एक जीवन देंगे जहाँ पे ये सब डर चला जाएगा। अगर आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो आप आइए अभी और वो प्रभु यीशु मसीह से मांगिए कि प्रभु जी आप मेरे दिल में आपके पवित्र आत्मा से सहायता कीजिए ताकि ये सब डर जो है आप निकाल लीजिए और आप पर विश्वास करने के लिए सहायता कीजिए। प्रभु यीशु मसीह वो समरियन स्त्री से क्या कहे थे यूहन्ना की चौथवीं अध्याय में चौदह पद में, परंतु जो कोई जैसे कि पीने का पानी वो जल पिएगा, जो जो दूसरा जल पिएँगे वो उसका प्यास थोड़ा सा मिटेगा मगर वो मर जाएँगे आखिरी में, मगर जो मैं दूँगा चौदह चौदह पद में वह फिर अनंत काल तक प्यासा ना होगा, वरन जो जल मैं उसे दूँगा वह उसमें एक सोता बन के जाएगा जो अनंत जीवन के लिए उमड़े उमड़ता रहेगा। वो प्रभु यीशु मसीह ऐसे कह रहे कि आपको अगर अनंत जीवन चाहिए, अगर आपको ये कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस से अगर आपको डर है कि ये आपको आ, मौत तक पहुँचा सकता है, आपका शायद डर है कि अगर आपको कोरोना वायरस लग जाए तो आप मर जाएँगे, तो आप देख लीजिए अगर आप प्रभु यीशु मसीह पर के पास आते हैं तो वो आपको अनंत जीवन देता है। वो आपको ये पानी जो आत्मिक पानी देंगे जो जिसका आपके दिल में जैसे कि एक सोता बन के निकलेगा और वो अनंत जीवन तक, अनंत काल तक वो आप में रहेंगे। आपका आपको कभी मौत कभी छू ही नहीं सकता। शायद शारीरिक से हम मर भी जाए मगर हम लोग परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के साथ हमेशा हमेशा के लिए स्वर्ग में रहेंगे। क्या आप ये जल नहीं चाहते? क्या आप ये पानी नहीं चाहते? तो देख लीजिए मेरे प्रिय भाई बहनों, मूसा ने उन लोगों को ऐसे पीने के लिए पानी दिया और फिर आ, आगे के वचन में लिखा है कि जब अमलुक अमलुकी अमालेकियों ने आया, उन्होंने इसराइलियों के खिलाफ युद्ध करने के लिए। और देखा जाए, अगर आप देख लीजिए, वहाँ पे यहोशू जब वो, वो युद्ध करने के लिए गया, यहोशू के जो वहाँ पे कमांडर था, वो चीफ कमांडर था, और उसके साथ जब लोग उसके अंडर जाके युद्ध कर रहे थे, और मूसा एक पहाड़ में वहाँ पे खड़ा था। देख लीजिए दसवीं पद में मूसा की इस आज्ञा सुनकर यहोशू अमालेकियों के से लड़ने लगा और मूसा हारून और हूर पहाड़ी के चोटी में चढ़ गए। तो वहाँ पे नीचे यहोशू और उनके जो से, सेना लोग अमालेकियों के साथ ऐसे युद्ध कर रहे हैं और वहाँ पे पहाड़ के ऊपर मूसा खड़ा है परमेश्वर का वो लाठी के हाथ में लेके। और आगे के वचन लिखता है कि जब तक मूसा अपना हाथ उठाए रख रहता था तब तक तो इस्राएल प्रबल होता था, परंतु जब वह उसे नीचे करता था तब तब अमालेकियों प्रबल होता था। तो यानी परमेश्वर का जो लाठी, यानी परमेश्वर का शक्ति, यानी परमेश्वर का संगति जब मूसा के सबसे मूसा में सबसे ऊपर रखते थे, यानी सबसे ऊपर जब प्रभु यीशु मसीह है, जब परमेश्वर है हमारे जीवन में, तब वैसे वैसे जब होता था तब इसराइल जय पाते थे। अगर आपके और मेरे जीवन में जय पाना है तो प्रभु यीशु मसीह को सबसे ऊंचा स्थान देना है। और जब जब लिखा है कि मूसा का हाथ नीचे रहता था तब तक अमालेक ने प्रबल हुआ। तो अगर आप चाहते कि आपके खिलाफ जो शत्रु है यानी शैतान को अगर प्रबल होना है तो आप परमेश्वर को नीचा कर दीजिए। आप दूसरे चीज अपने आप अपना परिवार को ऊंचा कीजिए। अगर आप प्रभु यीशु मसीह को ऊंचा नहीं करते अपने जीवन में, फर्स्ट प्लेस नहीं डालते, तो शैतान जरूर जीतेंगे। अगर प्रभु यीशु मसीह को आप पहला स्थान देते हैं, यानी आपका समय पूरा दिन में कुछ समय प्रभु यीशु मसीह को आप खाते हैं, पीते हैं, सब कुछ में प्रभु यीशु मसीह होना चाहिए। चा, चाहे आप पढ़ाई करते हैं, चाहे आप कुछ भी कीजिए, प्रभु यीशु मसीह के संगति में, प्रभु यीशु मसीह के महिमा के लिए सब कुछ करना है। तो अगर वैसे ही करते तब हम लोग का जय पाएंगे। और देखा जाए तो जब उन्होंने ऐसे उसका हाथ ऊंचा होता था, नीचा हाथ होता था, तो उन्होंने इसराइलियों ने क्या किया, बारहवीं पद में पर जब मूसा के हाथ भर गए तब उन्होंने एक पत्थर लेकर मूसा के नीचे रख दिया और वह उस पर बैठ गया। और हारून ने और, और हुर ने एक, एक अलंग में उसका हाथों में संभाल रहे। तो उन्होंने संभालने के लिए हुर और हारून ने उ-, उन, अ, मूसा के मदद करने के लिए आ गए। तो मेरे प्रिय भाई और बहनों, अगर आपका जैसे कि दिल जैसे कि भर रहा है या फिर आप बहुत वीक होता जा रहे हैं, तो आपको चाहिए कि आपके भाई और बहन से बात करना है ताकि वो आपको सपोर्ट दे सके, वो आपको इस आत्मिक, अ, जो युद्ध है जब जिसमें आप और हम लगे हैं शैतान के खिलाफ, उसमें हम लोग जीत सके। अ, हम लोगों को कभी-कभी, अ, ज़रूरत होता है कि दूसरे का संभालने के लिए हम लोग का संभाल हम लोग का ज़रूरत होता है। उसमें कोई डर नहीं है, कोई शर्म नहीं है, क्योंकि मूसा को भी ज़रूरत था और आपको भी ज़रूरत है और मुझे भी ज़रूरत है। और देख लीजिए मेरे प्रिय भाई और बहनों, अ, जब ऐसे करने से यहोशू ने और अनुचर ने समेत अमालेकियों के तलवार के बल से हरा दिया। इस्राएल ने जीता और अमालेकी ने हार गया। और चौदहवीं पद जो आखिरी जो यहाँ पे परमेश्वर का नाम लिखा है, तब यहोवा ने मूसा से कहा, स्मरणार्थ के इस बात के पुस्तक में लिख ले और यहोशू को सुना दे कि मैं आकाश के नीचे और अमालेक के स्मरण भी पूरी रीति से मिटा डालूँगा। जैसे कि परमेश्वर ने उनके खिलाफ एक, एक श्राप दिया था, क्योंकि अमालेकियों ने इसराइल से बहुत बुराई की। तो और इस जो ये युद्ध में परमेश्वर ने जय पाया। अगर आपको और मुझे ये आत्मिक रीति से जय पाना है, यानी परमेश्वर जय दिला सकते हैं जब हम लोग उनको अपने फर्स्ट प्लेस देते हैं। और तब पंद्रहवीं पद में, तब मूसा ने एक बेदी बना के उसका नाम दिया Jehovah Nissi रखा। तो Jehovah Nissi यानी जो परमेश्वर मेरा चट्टान है, जो परमेश्वर मेरा बैनर है, जो परमेश्वर, जैसे कि मूसा ने एक, एक जैसे कि उनका जो लाठी लेके जैसे कि परमेश्वर की तरफ दिखा रहा है कि देख यही है, यही सही रा, रास्ता है। तो आपको और हमें भी ये करना है कि परमेश्वर की तरफ दिखाना है, सबको परमेश्वर की तरफ दिखाना है, देख दिखाना है कि पर देख लीजिए, आइए और देखिए कि अ, प्रभु यीशु मसीह मेरा सब कुछ है। हमारा हम, हमारा खाना पीना, आत्मिक रीति से बल, शक्ति सब कुछ देने वाला परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह है। और अगर आप और हम ये करते हैं तब हम लोग कह सकते हैं मूसा की तरफ Jehovah Nissi, यानी जो यहोवा मेरा बैनर है। जब आप कोई कोई अनुष्ठान देखते हैं या फिर कोई वर्ल्ड कप देखते हैं, पीछे में सबका बैनर होता है, उसका, उसका एडवर्टाइजमेंट। आप और हम प्रभु यीशु मसीह का एडवर्टाइजमेंट है। आप और हम प्रभु यीशु मसीह के बारे में दुनिया को बताते हैं। आप और हम प्रभु यीशु मसीह का रोशनी लोगों के अंधेरे में चमकाते हैं। आप और हम परमेश्वर का नमक जैसे है, और जिस आ, को हम लोगों को इस दुनिया को बचाने के लिए और उस उन लोगों को सहायता करने के लिए बस हम लोग हैं। तो क्या मेरे प्रिय भाई और बहनों, क्या आप नहीं बनेंगे परमेश्वर का वो बैनर? क्या आप नहीं बनाएंगे, सबको बताएंगे कि देखिए प्रभु यीशु मसीह की तरफ आप नहीं दिखाएंगे कि प्रभु यीशु मसीह के, के पास आओ और देखो, चख के देखो कितना मधुर मेरा प्रभु यीशु मसीह है। और अगर आप प्रभु का विश्वास नहीं किए, क्या आप नहीं चाहते कि ये दुनिया में जब सबका दिल भरा जा रहा है तो क्या आप प्रभु यीशु मसीह के पास नहीं आएंगे और वो कह रहे कि तुम मेरे पास आओ तो मैं ये आत्मिक पानी तुम्हें दूंगा, यानी अनंत जीवन। यूहन्ना तीन का सोलह में परमेश्वर ने जगत को यानी आपको और मुझे इतना प्रेम किया कि परमेश्वर ने अपना इकलौता पुत्र को दे दिया ताकि जो कोई भी उन पर विश्वास करे उसका नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। कैसे पाएंगे? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह आपके और मेरे प्रेम, अ, मुझे प्रेम करने के कारण आपके और मेरे पाप को लेके क्रूस पर चढ़ गए और क्रूस में चढ़ने के कारण उन्होंने इतने दुख, इतने कष्ट उठाए, मगर वो उतना तक खत्म नहीं हुआ। न, वो हमारा पाप को सिर्फ, अ, हमारे पाप के सजा उन्होंने नहीं ले लिया, उनका धार्मिकता हमें दे दिया ताकि उनके धार्मिकता से हम परमेश्वर का के पास आ स-, आए। और मूसा की तरफ, जैसे कि आगे के वचन में मूसा परमेश्वर को मिलने के लिए वो पर्वत में, अ, अ, जा-, गए, तो वैसे हम भी परमेश्वर को मिलने के लिए एक दिन हम लोग जा, जा सकते हैं। और परमेश्वर आज अभी हम लोग अनदेखा परमेश्वर, अगर आप विश्वास करते हैं तो आपके जीवन में आ जाएंगे, पवित्र आत्मा आपके जीवन में आ जाएंगे और उन वो आपके जीवन में अनंत काल तक रहेंगे और आपके द्वारा काफी लोग प्रभु यीशु मसीह को जान पाएंगे। ये मेरा आपके लिए दुआ है कि Jehovah Nissi यानी परमेश्वर ही मेरा बैनर है, परमेश्वर ही मेरा सब कुछ है। हम लोग को बस उनके बारे में बताना है इस दुनिया में। क्या आप वो करने के लिए तैयार है? क्या आप और हम मूसा की तरफ प्रभु को सर्व सबसे ऊंचा स्थान देने के लिए तैयार है?
और प्रभु के बारे में सबको बताने के लिए तैयार है। या, आइए आप और हम दुआ करके ख़त्म करते हैं। हे प्रभु जी, आपके पास आते हैं और आप हमें इस दुनिया में जब कोरोना वायरस के कारण कितने लोग डर के मारे ऐसे भय में है, प्रभु जी आप दया कीजिए कि वे लोग आपको चख के देखें कि कितना महान हमारा परमेश्वर है और वो हमारा सब कुछ देने वाला परमेश्वर है, सब कुछ देता है, यीशु सब कुछ देता है। प्रभु जी आप दया कीजिए कि हमारे जितने भी भाई बहन हैं जिनके दिल में डर है तो उनका उन्होंने उनको आपके पास आके, प्रभु यीशु मसीह के पास आके वो जीवन जल पीने के लिए मदद कीजिए, वो आत्मिक जन जल पीने के लिए मदद कीजिए ताकि वो लोग अनंत जीवन पाए। और होने दीजिए प्रभु जी, हम अपने जीवन में आपको हमेशा पहला स्थान दिए और सबको आपके बारे में बताए। हे प्रभु जी आपका नाम महान है, Jehovah Nissi. प्रभु जी आप यहाँ पे जितने भी मेरा भाई बहन है जिसको शारीरिक तरफ से दिखता है और उनके माता पिता भी, भी बहुत बीमारी है, उन लोगों को सब आशीष दीजिए और चंगाई दीजिए। और जितनों भी मिनिस्ट्री में दिक्कत है प्रभु जी आप उनके मिनिस्ट्री में आशीष दीजिए। प्रभु जी धन्यवाद हो कि आप महान परमेश्वर है, आपको सब आदर महिमा प्रशंसा सिर्फ आपको मिले। ये प्रार्थना और विनती और धन्यवाद देते हैं कि आप ये कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के टाइम में आप Jehovah Nissi है, आपके नाम के धन्यवाद हो। आप जितना भी लोग बीमारी है वो उन बीमार है उन लोगों को चंगाई दीजिए और आप हमारे सिर्फ व्यूअर्स को बचा के रखिए। धन्यवाद के साथ ये प्रार्थना हमारा शीघ्र आने वाला प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते प्रभु जी सुनिए कबूल कर, आमीन। आपको आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप भी हमारे साथ एक साथ हम लोग परमेश्वर को के वचन को देखकर प्रभु के पास प्रार्थना कर सके। वहाँ नीचे जब जो सब्सक्राइब बटन है वो बेल की तरफ लिखा है, वो क्लिक करने से आपको ज़रूर नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि हम लाइव आ गए। तो अगर आप चाहते हैं कि हम लोग एक साथ मिलके हम दुआ कर सके तो वो ज़रूर वो बटन प्रेस कीजिएगा। प्रभु आपको आशीष दे। प्रभु के नाम के धन्य हो।